Titanic हादसे की यादें एक बार फिर से ताज़ा हो गई हैं। Titanic जहाज के डूबने का किस्सा आपको पता ही होगा। 112 साल पहले एक विशालकाय जहाज समंदर में समा गया था। इस हादसे में करीब 1500 लोग मारे गए थे। साल 1912 में 14-15 अप्रैल की दरमियानी रात अटलांटिक महासागर में यह जहाज एक आइसबर्ग यानी हिमखंड से टकराया। हिमखंड से टकराने के बाद Titanic जहाज समंदर की अथाह गहराइयों में समा गया। अब इसी हादसे से जुड़ी टूरिस्ट पनडुब्बी टाइटन भी समंदर में समा गई है। इस हादसे में भी पांच लोगों की मौत हो गई। टाइटन सबमर्सिबल Titanic के मलबे को दिखाने पांच लोगों के लिए गई थी। बीते 18 जून को ocean gate की पनडुब्बी टाइटन Titanic के सफर पर निकली थी। टाइटन को कनाडा के न्यू फाउंडलैंड से 700 किलोमीटर दूर डूबे हुए जहाज Titanic के मलबे के पास जाना था, लेकिन सफर पर निकली इस पनडुब्बी का संपर्क महज एक घंटे 45 मिनट में ही टूट गया। टाइटन का संपर्क समुद्र के ऊपर मौजूद उसके जहाज पोलर प्रिंस से टूटने के बाद वहां हड़कंप मच गया। इस दिल दहला देने वाले हादसे में टाइटन पनडुब्बी में सवार पांच लोगों की मौत हो गई। टाइटन पनडुब्बी में सवार सभी पांच लोग जाने माने अरबपति थे। इसमें ocean gate के CEO Stockton Rush, British Pakistani अरबपति शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद, हामिश हार्डिंग और पॉल हेनरी नार्जियोलेट की मौत हो गई। अटलांटिक महासागर में हजारों फीट की गहराई पर पनडुब्बी टाइटन के साथ हुए हादसे की असल वजह क्या थी, ये तो एक व्यापक जांच के बाद ही मालूम चलेगा। लेकिन Titanic फिल्म के डायरेक्टर जेम्स कैमरन ने दावा किया है कि टाइटन इंप्लोजन का शिकार हुई है। इंप्लोजन माने एक उल्टा विस्फोट जो अंदर की तरफ से हुआ हो। समंदर के पानी के भारी भरकम दबाव ने जैसे पनडुब्बी को मसल दिया हो। इसके बाद उसमें मौजूद हवा इस तेजी से कंप्रेस हुई कि यह आग का गोला बन गया। अलग अलग लगने वाली ये घटनाएं इतनी तेजी से हुई कि पल भर में पांचों लोगों की मौत हो गई। टाइटन के साथ हुए हादसे के बाद पूरी दुनिया में एक्सप्लोरेशन को लेकर बहस छिड़ी हुई है, लेकिन इस तरह के एडवेंचर में जान का जोखिम लेना कभी भी खतरे से खाली नहीं होता। इस हादसे के बाद लोग आज एक बार फिर Titanic से जुड़ी बदकिस्मती की चर्चा कर रहे हैं। टाइटन भी लगता है इस बदकिस्मती का शिकार हो गई। Bureau report, Qvive network.